नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। मैं बात करूँगी सावन महीने के बारे में। दोस्तों, सावन महीना सिर्फ सावन महीना नहीं है। इस महीने में यदि नियम पूर्वक कुछ ऐसे कार्य किए जाएं तो निश्चित रूप से आपका सोया भाग्य भी जाग सकता है। यानी कि साफ शब्दों में कहें तो भाग्य को खोलने की चाबी कही जाती है सावन महीना। सावन महीना जैसे भगवान विष्णु का प्रिय महीना कार्तिक है, वैसे ही भोलेनाथ का प्रिय मास सावन कहा गया है। और ये मास साधारण नहीं है, ऐसा हमारे वेद शास्त्र बताते हैं। सावन मास में यदि कुछ कार्य किए जाएं तो निश्चित रूप से आने वाली कई पीढ़ियों को इसका लाभ मिलता है। तो अब आप समझ सकते हैं कि यदि आप ये कार्य करते हैं तो आपका कितना भी भाग्य सोया हुआ, बहुत दिनों से आप बहुत अधिक परेशान है, कुछ भी आपके साथ अच्छा नहीं हो रहा है, तो महादेव की कृपा से सब कुछ अच्छा हो जाएगा। तो इसलिए सावन मास की महिमा तो बहुत ज़्यादा है। महिमा थोड़ा सा मैं बता ही चुकी हूँ आपको। अब आगे ध्यान देते हैं कि कौन से कार्य आपको करने चाहिए और कौन से कार्य नहीं करने चाहिए। यदि आपके जीवन में दुर्भाग्य ने घेरा बना लिया, यानी कि आप बहुत ज़्यादा अच्छे काम करते हैं, लोगों को प्रसन्न भी रखने की कोशिश करते हैं, सब कुछ अच्छा करते हैं, लेकिन होता हमेशा उल्टा है, हमेशा बुरा, तो अब आपको इस सावन महीने में एक काम तो करना है। जैसे कि आप लोगों ने गेस भी कर लिया होगा कि मैं क्या कहूँगी। सावन महीना जैसा कि मैंने आपको बताया कि भगवान विष्णु का प्रिय मास है, वैसे ही कार्तिक है, वैसे ही भगवान भोलेनाथ का प्रिय महीना सावन कहा जाता है। इस महीने में शिव पूजा आपको ज़रूर करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें नई कोई बात नहीं। जी बिल्कुल, इसमें नई कोई बात नहीं है, लेकिन जो बात मैं आज आपको बताने जा रही हूँ वो बातें आप शायद कहीं नहीं सुने होंगे और नहीं हो आपको इसका ज्ञान होगा। एक चीज़ बता दूं मैं आपको, समय इतना क्यों बताया जाता है, किसी चीज़ का मुहूर्त क्यों बताया जाता है, समय बताने का महत्व। देखिए, ये पूजा आप प्रति सोमवार करते हैं, प्रदोष में करते हैं, हर महीने करते हैं। एक एक शिव भक्त हैं जो प्रतिदिन मंदिर जाते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन समय आपको क्यों बताया जाता है, क्यों सावन इतना विशेष है जब आप हमेशा पूजा करते हैं? देखिए, जब आप किसी शुभ मुहूर्त में, किसी शुभ समय में आप जब कोई पूजा पाठ या कोई धार्मिक कार्य करते हैं तो उस समय प्रकृति भी आपके साथ होती है, इसीलिए आपको जो है समय बताया जाता है। और समय जब साथ होता है तो व्यक्ति का किया गया कर्म सोना उगलने वाला होता है, चाहे वो किसी भी आ, मन की कामना के लिए, मनसा के लिए करे, लेकिन वो चीज़ें उसकी अवश्य पूर्ण होती है। ऐसे ही बात करूं तो शिव पूजा तो आपको करना ही करना है। अब शिव पूजा में आप विधियां बहुत सारी जानते हैं, मैं भी बताती हूँ और आपको पहले से भी पता होगा। तो शिव पूजा आप करें, अगर सावन के महीने में आज प्रतिदिन यदि महादेव के मंदिर में जाकर ज़्यादा कुछ नहीं, बस बेलपत्र और जल चढ़ा करके आते हैं दोस्तों, तो ये दुर्भाग्य नाशक है। और ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, ये हमारे वेद शास्त्र कहते हैं। देखिए, दुर्भाग्य नाशक इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि कई जगह पे ऐसी ऐसी घटनाएं आई हैं कि जिन जिससे महादेव के उदार होने का बहुत अधिक प्रमाण हमें मिलता है। जैसे कि मार्कंडेय ऋषि की बात मैं आपको अक्सर बताती रहती हूँ, जो कि बच्चा अल्पायु थे और उनकी आयु बहुत कम थी, उनकी आयु महादेव ने ही बढ़ाई और ये कोई साधारण काम नहीं है, यानी कि विधि के लेख को बदल देना, ब्रह्मा के लेख को बदलना, ये सिर्फ महादेव ही कर सकते हैं, अन्य कोई दूसरा नहीं है जो भाग्य के लेख को बदला जाए, बदल दे। इसलिए मैंने कहा कि यदि सोया हुआ भाग्य जगाना है तो सावन महीने में ये चीज़ें आपको ज़रूर जाननी है। एक चीज़ और बता दूं आपको कि जो भी चीज़ें आपको उपलब्ध हो आप सावन महीने में ज़रूर पूजा करें। मासिक धर्म के अंतर्गत स्त्रियां पूजा पाठ न करें। बाकी यदि आपने कोई व्रत वगैरह का संकल्प लिया है तो व्रत आप रख सकती हैं, पूजा किसी अन्य से करा सकती हैं। अगर घर में कोई नहीं है तो कोई समस्या नहीं, आप मानसिक रूप से भगवान का जप करें, मानसिक पूजा पाठ करें। मानसिक का अर्थ आप समझ रहे होंगे कि अपने मन में ही सिर्फ कल्पना करना है, सिर्फ सोचना है, चाहे किसी मंत्र के बारे में, चाहे किसी पूजन के बारे में। अब अगली चीज़ आपको बता दूं जो कि बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए, आपने पूजा पाठ सब कुछ किया, लेकिन कहा जाता है कि आपके कर्मों का फल आपको मिलता है। ये बात भी सत्य है। कहीं ना कहीं कोई दुख हमें आता है तो निश्चित रूप से हमारे चाहे इस जन्म के कर्म होते हैं या पूर्व जन्म के कर्म होते हैं, लेकिन होते हैं कर्मों के ही कष्ट। तो कर्मों को सही रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि सावन में मांसाहार का सेवन करना, ऐसा शिव शिव महापुराण में लिखा हुआ है कि यदि आपके कारण किसी जीव की हत्या होती है तो उसके भागीदार आप हो, होते हैं। कई तर्क में आप ये भी कह सकते हैं कि जीव को हमने हम मारने का काम तो करते नहीं हैं, हम तो सिर्फ खाते हैं, लेकिन वो जीव आपके ही कारण मारे जाते हैं। यदि आप खाते नहीं तो वो जीव मारे नहीं जाते। इसलिए सावन महीने में किसी भी जीव की हत्या करने से आप बचें और मांस मदिरा इत्यादि खाने से बिल्कुल बचें। ऐसा करना जो है वह आपके भाग्य को धीरे-धीरे खोटा कर देता है। देखिए, एक चीज़ बता दूं मैं, ये काम जब आप करते हैं तो तुरंत इसका परिणाम आपको कभी भी नहीं मिलता है। जैसे आप कोई पूजा पाठ करते हैं तो उस समय तो आप उम्मीद लगा के बैठ जाते हैं कि हमारा व्रत पूर्ण हुआ, हमने पूजा किया तो हमको उसका तत्काल फल क्यों नहीं मिलता। देखिए, जैसा मेरे अनुभव से मैंने देखा है, तत्काल किसी चीज़ का फल नहीं मिलता है, लेकिन ये आपको 101% आपको बिल्कुल बताऊंगी मैं कि आप यदि एक लोटा जल भी महादेव के ऊपर चढ़ाएं हैं तो ये भी एकदम सत्य है कि उसका फल भी आपको ज़रूर मिलेगा। वैसे ही आपके बुरे कर्म होते हैं, यदि आपने कुछ बुरा किया तो आज नहीं तो कल भुगतान तो आपको करना ही करना है। तो इसलिए कोशिश करें कि ये सारे कार्य आपके द्वारा न हो। देखिए, अगली चीज़ बता दूं आपको कि जब आप कोई व्रत शुरू करना चाहते हैं, बहुत दिनों से आपके मन में हो सकता है सोलह सोमवार हो या फिर कोई हफ्तावारी व्रत हो, सोमवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार, शनिवार, तो इन सारे व्रतों का सावन में शुरू करना माना जाता है कि आपकी कामनाओं को पूर्ण करने वाला है। यानी कि जो साल में पुनीत महीने कहा कहे जाते हैं कार्तिक और सावन, तो इन दो महीनों में यदि आप कोई व्रत शुरू करते हैं तो ऐसी मान्यता है कि आपका व्रत निश्चित रूप से पूर्ण होगा, आप चाहे जिस भी कामना के लिए ये व्रत रखें। तो यदि आपको कोई व्रत शुरू करना है तो इस महीने से उत्तम महीना आपको कोई और नहीं मिलेगा। ऐसे में आपके अपने व्रत को शुरू करें और अपनी कामनाओं को पूर्ण करें। अब अगली बात आप जान लीजिए कि क्या चीज़ें आपको करनी है। देखिए, हमारी कामनाओं को पूर्ण करने के लिए, हमारे कष्टों को दूर करने के लिए तीन प्रकार के पूजा पाठ या फिर तीन प्रकार के उपाय किए जाते हैं। पहला तो राजसी राजसी पूजा पाठ और राजसी उपाय में आते हैं आपके द्वारा किए गए दान। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि पहले राजा महाराजा जो थे वह दान करते थे सोने, चांदी, मोती। आपने सुना भी होगा कि उसने पूर्व जन्म में मोतियों का दान किया होता, किया होगा। तो दान का महत्व बहुत ज़्यादा है, यदि आप कर सकें तो। तो सावन के महीने में आप अपनी शक्ति अनुसार कुछ न कुछ दान करें। तो तीन प्रकार की पूजा की मैं बात कर रही थी। तो एक तो राजसी उपाय होते हैं, दूसरा तांत्रिक उपाय होते हैं जो कि टोने टोटके होते हैं, और आध्यात्मिक जो कि हम सभी करते हैं पूजा पाठ। तीन प्रकार के उपायों से महादेव को खुश कर सकते हैं और सावन मास का विशेष रूप से आप लाभ ले सकते हैं। तो ये कार्य भी आप कर सकते हैं कि कुछ ना कुछ दान करें, कुछ ना कुछ पूजा पाठ करें, कुछ ना कुछ का यदि पूरे सावन आप मंदिर नहीं जा सकते हैं तो आप घर में मिट्टी का शिवलिंग बना करके आप उनका अभिषेक पूजन करें। सावन में मिट्टी का शिवलिंग बना करके अभिषेक पूजन करने का भी बहुत अधिक महत्व है। आगे वीडियो में आप और किसी वीडियो में ये बात भी जानेंगे कि किस प्रकार मिट्टी के शिवलिंग का निर्माण करना है, किस प्रकार उन्हें प्रवाहित करना है और किस प्रकार पूजा पाठ करना है। तो आगे मैं बात कर रही थी कि इन तीन प्रकार से तो आप पूजा कर लें और कुछ न कुछ अपनी श्रद्धा अनुसार इस महीने में दान करें। जैसे कि जिनका चंद्रमा कमज़ोर है, जिनकी माँ से नहीं बनती है, जिनका मन बहुत ज़्यादा चंचल रहता है, बहुत ज़्यादा बेचैन रहता है, कोई बच्चा छोटा है उसको बार बार सर्दी जुकाम खांसी इस तरह की चीज़ें लगी रहती हैं, तो बिना कुंडली दिखाए मैं बता सकती हूँ कि उस बच्चे का चंद्रमा कमज़ोर है। या जिसकी माँ से नहीं बनती है, जिनका मन बहुत ज़्यादा चंचल है, बात बात पे रोते हैं, ऐसे लोगों का चंद्रमा कमज़ोर है। ये बात आप भी समझ लीजिए, बिना कुंडली दिखाए ये चीज़ें ज्ञात हो जाती हैं। तो अब आपको क्या करना है कि ऐसे में महादेव की पूजा जो है दूध से यानी कि अभिषेक करके करना है। और बच्चे के लिए आप इस महीने में सोमवार के दिन चांदी का चंद्रमा बना करके उसके गले में धारण करा सकते हैं। इससे भी बच्चे के सर्दी जुकाम यानी कि कफ जनित रोगों में उसे आराम मिलता है। तो अब अगली बात कर लें दोस्तों, अगली और अंतिम बात जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखिए अगली बात यह है कि आपको पूरे सावन महीने में दिन हो रात हो, खाना बना रहे हो, सो रहे हो, कुछ भी कर रहे हो आप, सो रहे हैं का मतलब कि जब हमारी चेतना ही नहीं है तो उस समय हम क्या जप करेंगे। अब आपको करना है नाम जप। तो शिव जी का यदि कोई मंत्र आप पहले से जपते हैं तो जप सकते हैं, कुछ नहीं करते हैं तो भोलेनाथ का नाम ही बहुत बड़ा जो है कि कलयुग में बहुत बड़ा सहारा है। और शास्त्र भी कहता है कि कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतर ही पारा। यानी कि कलयुग में हमारे धर्म ग्रंथों में लिखा हुआ है कि कलयुग में सिर्फ भगवान का नाम ही ऐसा सहारा होगा जो आपको समस्त तकलीफों से पार निकालेगा। तो इस सावन महीने, सावन महीने क्या दोस्तों, मैं तो कहती हूँ कि हमेशा ही जब आपकी चेतना जगे तभी सवेरा, तो आप हमेशा ही प्रभु का नाम लेते रहिए। यदि कोई मंत्र जपते हैं तो जपिए। और दूसरी बात कि आपके मन में आया होगा, आता होगा कि हम स्नान नहीं किए हैं तो जप सकते हैं या नहीं। मानसिक जप का बहुत बड़ा महत्व हमारे शास्त्रों में, मानसिक जप, मानसिक पूजा हमारी शारीरिक पूजा से भी बहुत बड़ी महत्व रखती है। तो आप मानसिक रूप से आप अपने काम करते रहिए, भगवान का स्मरण करते रहिए, ये भी आपकी सॉरी, ये भी आपके खाते में कहीं ना कहीं पुण्य के रूप में जमा हो रहा है और जब आपको इसकी आवश्यकता होगी आपका पुण्य उदय होगा। दोस्तों एक चीज़ और बता दूं, वीडियो का लास्ट ही समझिए कि पूजा पाठ, देखिए बहुत सारे लोग नहीं समझ पाते हैं इस बात को, लेकिन यदि इसमें से कोई भी समझ सकता है इस बात को तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा ज़रूर कि देखिए पूजा पाठ में एक चीज़ होती है, आपके सब्र का जो होता है कि वो इम्तिहान होता है, आपके सब्र की परीक्षा भी होती है आपके पूजा पाठ में। आप सोचते हैं कि कोई पूजा किए और तुरंत उसका फल मिले, देखिए मिलता निश्चित है, ये तो हम मैं एकदम गारंटी के साथ आपको बताऊंगी, लेकिन कब वो पुण्य आपका उदय होगा, कब वो पुण्य आपका दुगना होकर आप तक आएगा, इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन मिलता अवश्य है। और मुझे लगता है कि परमात्मा से अच्छा समय जानने वाला कोई और नहीं है। परमात्मा जब आपको इसकी आवश्यकता होगी वो स्वयं आपको देंगे। तो विश्वास रखिए अपने प्रभु पे, भोलेनाथ पे। और इस सावन में जो चीज़ें मैंने जो कार्य बताए वो कोई आसान भी नहीं है और कोई मुश्किल भी नहीं है, लेकिन जो भी शिव भक्त हैं इन चीज़ों पे एक बार गौर कीजिए कि भाग्य को यदि खोलना है, आप आजमाना चाहते हैं इस इन कार्यों को करके, तो ज़्यादा नहीं, बस सावन कीजिए। और सावन के अंत तक यदि आप मुझे कमेंट में नहीं कहें, ये हो ही नहीं सकता। महादेव निश्चित रूप से आपको लाभ देंगे, क्योंकि मैं जानती हूँ कि एक लोटा जल यदि किसी ने शिवलिंग पे चढ़ाया तो वो उसको, उसके लिए महादेव जी सब सर्वथा खड़े रहते हैं। सिर्फ उनके मंदिर की सीढ़ियों पे प्रणाम करने वाले का भी वो भाग्य बदल देते हैं। जैसे कि गुणनिधि की बात ले लीजिए, शिव महापुराण में आप सभी ने यदि पढ़ा होगा तो ज़रूर जानते होंगे कि गुणनिधि कौन थे, यानी कि कुबेर कौन थे। कुबेर पिछले जन्म में चोर थे जिनका नाम गुणनिधि था, और महादेव की कृपा से इतने गरीब चोर को उन्होंने कुबेर की पदवी दे दी। तो अब आप समझ सकते हैं कि महादेव क्या हैं। बस ज़रूरत है तो मैंने जो अभी आपको कहा कि हमारे सब्र की और हमारे विश्वास की, बस इतना रखिए कि हमने जो महादेव को दिया है, यानी कि अपनी भक्ति, अपना प्रेम दिया है, वो निश्चित रूप से दुगना नहीं, मैं तो कहती हूँ सौ गुना होकर के आपके पास आएगा। बस विश्वास रखिए, श्रद्धा रखिए और मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।